दोस्तों, परसों ही मैंने वीडियो बनाई थी कि ARNOLD CLASSIC में बहुत सारे एथलीट्स आ सकते हैं, कंफर्मेशन नहीं हुई थी तब तक और बहुत सारी चीज़ों पे हमें एक जानकारी चाहिए थी और इन लोगों ने हमें बिल्कुल वेट नहीं कराया, पूरा का पूरा आर्नोल्ड का लाइनअप अनाउंस कर दिया झटके से। तीन डिवीजन्स बेसिकली इसमें होती है, हमें पता है, मेंस बॉडी बिल्डिंग, क्लासिक और मेंस फिजिक, और इन तीनों के ही अभी लाइनअप्स अनाउंस कर दिए गए हैं। हमें पता चल चुका है कि कौन-कौन इसमें हमें खेलते हुए दिखाई देगा। और सही बताऊं, ये ARNOLD CLASSIC इस बार काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है मुझे। पिछले साल से मच इंटरेस्टिंग ARNOLD CLASSIC है। और इंटरेस्टिंग हमेशा कंपटीशन बनता क्यों है? उसके प्लेयर्स की वजह से। मेंस ओपन से स्टार्टिंग करेंगे दोस्तों, और प्रेडिक्शन भी मैं इसी वीडियो में रखने वाला हूँ आज। फटाफट से बात करते हैं कौन-कौन क्वालिफाइड है। तो अभी विलियम बोनैक इसमें आने वाले हैं, जिनका परसों तक मैं कह ही रहा था कि यार आ सकते हैं वो। सैमसन दौदा इसमें क्वालिफाइड है, जिनका हमें पता ही है कि आर्नोल्ड जीतने वाले हैं वो। अ, शॉन क्लैरिडा वो आ रहे हैं, उनका भी मैंने बता दिया था आपको। अकीम विलियम्स दिखेंगे, ब्लेसिंग दिखेंगे इसके अंदर। इसके बाद Justin Rodriguez and then Kamal Elgargni आने वाले। अब कमाल आ रहे हैं दोस्तों इसमें करीबन करीबन चार पाँच साल बाद, क्योंकि लास्ट 2018 के ARNOLD CLASSIC को वो जीत गए थे, जो उनका पहला आर्नोल्ड था। और उसके बाद आर्नोल्ड के प्रमोटर्स का दिमाग घुमा और उन्होंने 212 डिवीजन को ही हटा दिया। तो एथलीट्स कब से वेट कर रहे थे कि अब आएगी 212 डिवीजन, अब डिवीजन तो आई नहीं, यही एथलीट्स आ गए उठ करके मेंस ओपन खेलने। तो अगर आप देखो ध्यान से तो यहाँ पर लगभग दो एथलीट्स हैं जो 212 वाले आ रहे हैं, शॉन क्लेरिडा, कमाल, और ये टॉप के एथलीट्स हैं अभी। इसके बाद बॉडी बिल्डर्स की बात करता हूँ, मेंस ओपन वाले सैमसन दौदा हैं जो एक बहुत बड़ा पैकेज लेकर के आने के लिए अब तो जाने जाते हैं, क्योंकि अब तो साइज को चेज कर रहे हैं वो। तो कमाल और शॉन बहुत ही छोटे दिखेंगे उनके आगे साइज में। ठीक इसी तरह अकीम विलियम्स एक बहुत बड़े एथलीट हो जाते हैं, तो ये भी शॉन और कमाल के आगे खड़े हुए बहुत ही ह्यूज दिखेंगे, और ये भी आर्नोल्ड के इस लाइनअप में इस बार हैं। जस्टिन रॉड्रिग्यूज भी इस बार एडिड हैं आर्नोल्ड में। तो इस बार का आप लाइनअप देख रहे हो, एकदम छोटे कंडीशन राउंड एथलीट्स भी आपको दिख जाएंगे, जैसे विलियम बोनैक, शॉन क्लैरिडा, कमाल भी उसी किस्म के हो गए। वहीं बड़े एथलीट्स हैं दूसरी तरफ जो 250 पाउंड से भी प्लस वाले हैं, जैसे कि अकीम, सैमसन और जस्टिन रॉड्रिग्यूज। तो बहुत ही अलग वास्ट सा आपको एक स्पेक्ट्रम मिल जाता है इन एथलीट्स का। तो ये ना बहुत ही मुश्किल बना देगा और सही में दिलचस्पी भी बना देगा इस कंपटीशन को कि जजेस की प्रायोरिटी इस बार क्या होने वाली है। तो लोगों ने अपनी अपनी प्रिडिक्शंस तो करनी शुरू कर दिया। कई लोगों को लग रहा है इस साल शॉन क्लैरिडा इसको जीतेंगे, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। 212 एथलीट अगर आर्नोल्ड जीत जाए पूरे साल हवा में उड़ेगा और Olympia जीतने तक की उसकी बातें होने लग जाएंगी। कई लोग विलियम बोनैक को यहाँ पर विनर मान के बैठे हैं, सैमसन दौदा तो खुद ही को विनर मान के बैठे हुए हैं। तो, अ, लाइन अपना बहुत छोटा है, इसके अंदर हमें डेफिनेटली इस बार दोस्तों ब्रैंडन करी नहीं दिखने वाले और कई सारे दूसरे एथलीट्स भी इसमें मिसिंग है, जैसे निक वॉकर नहीं दिखने वाले। बट स्टिल मुझे ये लाइनअप ज़्यादा पसंद क्यों आ रहा है, सैमसन, कमाल, विलियम बोनैक और शॉन क्लैरिडा की वजह से। तो ये क्वालिटी वाला और क्वांटिटी वाला दोनों का एक कंपटीशन देखने को मिल रहा है। सैमसन बहुत ही बड़े हैं साइज में, तो वो क्वालिटी मसल्स नहीं दिखा रहे, वहीं बाकी के तीनों एथलीट्स जो आप राइट साइड में देख रहे हो ये छोटे हैं, कंडीशन है। अब बात ये करते हैं कि Olympia में हमें ये सब किस तरीके से दिखाई दिया और उससे हम क्या एक अंदेशा लगा सकते हैं कि आर्नोल्ड में भी ये दिखाई देंगे। देखो विलियम नहीं चल रहे हैं अपने बेस्ट पे, उनकी चेस्ट हो चुकी है एकदम फ्लैट, जो उनके लैट्स है ना वो भी अब उतने वाइड नहीं है, वो भी स्मॉल हो चुके हैं। कंडीशनिंग उनको होल्ड करनी पड़ेगी, वो, वो लेकर आ ही जाएंगे, लेकिन इन कमियों के साथ में आर्नोल्ड जीतना थोड़ा सा उनके लिए मुश्किल पड़ सकता है।
बात करता हूँ सैमसन दादा की। सैमसन एकदम साइज़ गेम खेल रहे हैं, फुलनेस आती जा रही है, लेकिन कंडीशनिंग क्वालिटी लूज कर रहे हैं अपनी मसल्स की वो। पर Olympia में सिक्स प्लेस आ गया इसी कंडीशनिंग के साथ में, इसी साइज़ के साथ में, तो I think ये इसी गेम को वापस रिपीट करने की कोशिश करेंगे। बात करता हूँ अगर मैं शॉन क्लैरिडा की, तो शॉन भी अब साइज़ को चेज करने लग गए हैं, लेकिन स्टिल क्लैरिडा के अंदर एक हार्डनेस फाइबर्स आपको तब भी दिख जाएंगे और इस बार तो काफ़ी बड़े भारी आए थे। अब ये नहीं पता कि शॉन आर्नोल्ड का अपना प्लान क्या रखेंगे, क्या कंडीशन आएंगे या फिर और फुलनेस अपनी इंक्रीज़ करेंगे इन बड़े बॉडी बिल्डर्स के साथ लड़ने के लिए, इनसे कम्पीट टक्कर लेने के लिए। अकीम विलियम्स पूरी तरह से एक मासिव बॉडी बिल्डर और सिक्सटीन आए थे अभी लास्ट Olympia में, तो इनके अंदर भी मसल क्वालिटी उतनी ज़्यादा नहीं है, मास बहुत है लेकिन, और बैक तो इनकी काफ़ी काफ़ी ख़राब दिखती है। ब्लेसिंग ब्लेसिंग ऐसे एथलीट है दोस्तों जो बहुत ही ज़्यादा ना अनप्रिडिक्टेबल है, क्योंकि बिल्कुल नए एथलीट है, या तो एकदम कंडीशन आ जाएंगे और इतने अच्छे आ जाएंगे कि सेकंड थर्ड भी आ जाए, मतलब सही में ब्लेसिंग के अंदर मुझे वो दम दिखता है। लेकिन अगर Olympia वाली हालत करी और कुछ उल्टा सीधा उन्होंने को ट्राई कर लिया तो एकदम सिक्स सेवन्थ पे भी जा सकते हैं। और चार्ल्स ग्रिफिन की अगर मैं बात करूं तो मैं बहुत एक्साइटेड था इनके लिए, और आर्नोल्ड में एक बढ़िया ही अपनी प्लेसिंग लेकर आ सकते थे, पर इन्होंने अभी मना कर दिया है और साफ कह दिया कि मुझे अभी रेस्ट की ज़रूरत है, जो सही चीज़ है, सही डिसीजन इन्होंने लिया। पिछले पूरे साल इन्होंने 2022 में कई कॉम्पिटिशन्स खेले, खुद को एक बहुत अच्छा बॉडी बिल्डर प्रूव करा। 2022 इनके लिए एक प्रूविंग ईयर था। Olympia में ख़राब दिखे, लेकिन अब अगर लगातार वही कम्पीट करते चले जाएंगे तो इनकी हालत जस्टिन रॉड्रिग्यूज वाली हो जाएगी। इन्होंने अभी रेस्ट करने का फैसला किया है, अब देखते हैं पूरे साल ये रेस्ट करेंगे या फिर ग्रो करेंगे अब ऑफ सीजन लगा करके फिर एक प्रो शो खेलने Olympia में क्वालिफाइड, तो वो चीज़ शायद ये करने के अब प्लान में है। तो इसीलिए आर्नोल्ड में अभी तक जो आठ एथलीट्स थे अब वो घट के हो जाते हैं सिर्फ सात, तो बहुत ही कम नंबर है Arnold Classic में, सेवन एथलीट्स मेंस बॉडी बिल्डिंग में, तो चांसेस ये बनते हैं कि अभी बहुत सारे और बॉडी बिल्डर्स ऐड हो सकते हैं, कर लेंगे ऐड आर्नोल्ड वाले। इसमें अब ज़रा जस्टिन रॉड्रिग्यूज की हम बात कर लेते हैं। जस्टिन फिर एक और कॉम्पिटिशन खेलने उतर रहे हैं और इतनी जल्दी उतर रहे हैं, इनको जबकि रेस्ट लेना चाहिए था, इनकी बॉडी नहीं उस हिसाब से जा रही है, लेकिन स्टिल ये आर्नोल्ड में हमें दिख रहे हैं। कमाल एलगार्नी की बात करते हैं दोस्तों। कमाल सही में यहाँ पर टॉप थ्री टॉप फोर में तो आएंगे ही आएंगे, इस बात की गारंटी तो कोई भी दे सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है अगर मैं बोल दूं तो। कुल मिला के अगर आप दोस्तों देखोगे ना तो सात एथलीट्स रह गए हैं। और अब हम स्टार्ट करते हैं इनकी प्रिडिक्शन। उल्टी प्रिडिक्शन स्टार्ट करूंगा मैं, और सही में बहुत ही कंफ्यूज कर देने वाली प्रिडिक्शन होगी मेरे लिए भी, एक बहुत ही मुश्किल ये चीज़ है, क्योंकि जिसको मैं, मैं प्रिडिक्ट करूंगा ना वो बहुत ही टफ है कि जीते, क्योंकि आर्नोल्ड में अभी जजेस का जो दिमाग है हमें पता नहीं है किस तरीके से क्या विनर वो सोच के चल रहे हैं अपने माइंड में। उस दिन कौन कैसा दिखेगा वो अभी दो महीने से पहले अंदाज़ा लगा के चलना एक वैसी अपने आप में मजाक वाली बात है। तो प्रिडिक्शन एक बहुत ही फन वाली चीज़ है और आप लोग भी अपनी अपनी चॉइस बताना कौन कहाँ पे रह सकता है। स्टार्टिंग करते हैं सेवन्थ नंबर से, और मैं ये मान के चल रहा हूँ दोस्तों कि जैसे Olympia में जजेस ने इस बार कंडीशनिंग को प्रायोरिटी दी, आर्नोल्ड में भी वैसा ही देंगे, ये मैं उम्मीद कर रहा हूँ। अब हो सकता है साइज गेम के साथ चले जाएँ, कुछ नहीं पता, लेकिन मैं अभी भी कंडीशनिंग गेम को ही प्रायोरिटी हमेशा देता हूँ और इस बार भी मैं इसी तरीके से प्रिडिक्शन करने वाला हूँ। अब यहाँ पर जस्टिन रॉड्रिग्यूज के हालात तो कुछ ख़राब ही चल रहे हैं, चाहे कैसे भी दिखे सोशल मीडिया पे, एकदम जैसे ही स्टेज पे खड़े होते हैं फुलनेस साइज बस इतना ही दिखता है, मसल क्वालिटी सेपरेशन वो सब कुछ नहीं दिखता है, तो कुछ भी ऐसा नहीं दिखता है जो अच्छी शेप उनकी बॉडी की जस्टिफाई कर पाए। तो सेवन्थ पे उनको डालता हूँ। सिक्स की अगर बात करूँ तो अकीम विलियम्स मुझे लगता है यहाँ पर फिर आएंगे, क्योंकि बैक उनकी बहुत ख़राब है, एक कंप्लीट बॉडी बिल्डर नहीं है। फ्रंट से फिर भी ठीक दिख जाते हैं, लेकिन पोज बहुत बैडली हिट करते हैं। फ्रंट लैट स्प्रेड काफ़ी ख़राब दिखाते हैं, लैट्स ही नहीं ओपन होते उनसे। साइड चेस्ट भी उनका बहुत इंप्रेसिव नहीं दिखता है। मास अच्छा है, लेकिन पोजेस कैसे हिट करने हैं उस चीज़ की एक कला उनमें नहीं है। तो इसलिए वो सिर्फ size without muscle quality, without a good presentation, बस उतना ही दिखाना जानते हैं। तो सिक्स प्लेस आई थिंक उनका। इसके बाद पांचवें नंबर की बात करूं ब्लेसिंग, तो ब्लेसिंग के लिए फिफ्थ स्पॉट ठीक है, क्योंकि इनसे ऊपर के जो चार एथलीट्स हैं वो ज़्यादा डिजर्विंग है किसी भी सिनेरियो में। ब्लेसिंग को लेकिन फिर भी ये प्रूव जरूर करना होगा कि अच्छी क्वालिटी किस तरीके से वो बरकरार रखे, जैसे उन्होंने इंडी प्रो में दिखाई थी। तो वो उनकी खुद से एक लड़ाई है। तो उम्मीद तो मैं यही करूंगा कि ये तो वर्स्ट इनकी फिजिक थी जो अभी हमने Olympia में देखी, इससे तो मच बेटर दिख जाएंगे। फिलहाल पांचवें नंबर पे मैं इनको डालता हूँ। लेग्स वगैरह की इनके साथ में दिक्कतें हैं और शोल्डर्स भी अभी उतने राउंडेड नहीं है, बट स्टिल इंप्रूवमेंट्स अभी इतने नहीं हो सकते, सिर्फ कंडीशनिंग इंप्रूव हो सकती है, इससे ज़्यादा कि हम उनसे उम्मीद करेंगे भी नहीं। फिलहाल फिफ्थ प्लेस के आसपास उनको होना चाहिए। फोर्थ प्लेसिंग की अगर बात करता हूँ, मुझे लगता है सैमसन दौदा यहाँ आ सकते हैं। और सैमसन अभी जजेस की जिस हिसाब से प्रायोरिटी बन रहे हैं ना, क्या मालूम उनकी बात सच हो जाए और आर्नोल्ड में भी सैमसन ही जीत जाए इस बार का आर्नोल्ड। लेकिन फिलहाल क्वालिटी ना दिखने के कारण मसल्स में मैं उनको यहाँ पर चौथे नंबर पे डाल रहा हूँ। और कंप्लीटनेस एक उतनी नहीं है उनकी फिजिक में, अभी बहुत सारी चीज़ों में लैक करते हैं वो। निक वॉकर ने अभी ये बोला है कि सैमसन को ये शो नहीं खेलना चाहिए, बल्कि इंप्रूवमेंट्स पे काम करना चाहिए और क्वालिटी पे तो फोकस उनको करना ही चाहिए, because निक तो हमेशा कंडीशन आते हैं। तो सैमसन को भी वो यही कह रहे हैं कि अगर वो कंडीशन आए होते ना Olympia में और ऊपर का प्लेस वो ले सकते थे। तो एक्चुअली में कंडीशनिंग प्रॉब्लम सैमसन दौदा के साथ देखी जा सकती है, बस आर्नोल्ड में कहीं इस चीज़ को वर्स ना कर दे। तो अभी के लिए फोर्थ पे डाल रहा हूँ मैं, बाकी देखते हैं क्या होता है। इसके बाद तीसरे नंबर की बात करूँ तो मुझे लगता है जो हाल इस बार कमाल का यहाँ पर टू ट्वेल्व में हुआ था वही यहाँ पर आर्नोल्ड में भी हो सकता है, और तीसरा नंबर उनको आर्नोल्ड में यहाँ पर जाना चाहिए। आ, कमाल अगेन एक कंप्लीट बॉडी बिल्डर नहीं है, लेग्स उनके लगातार एक डिफॉर्मिटी दिखा रहे हैं। अब उतनी ज़्यादा क्रिस्प कंडीशनिंग भी वो नहीं लेकर के आ पाते जैसे कि आज से एक साल पहले तक कर रहे थे। अब कमाल के साथ ये एक चीज़ हुई कि पिछले साल उन्होंने ना दो तीन कंपटीशन खेल लिए मेंस ओपन के, उसके बाद फिर Olympia के अंदर वो एक मज़ा नहीं आया उनकी फिजिक को देखने में। अच्छे थे लेकिन एक वो aesthetically pleasing ripped sharp body उनकी अब नहीं दिखती, और ये दो हज़ार बाईस में हमने काफ़ी मिस किया। लेकिन अब एज भी उनकी ज़्यादा बढ़ती जा रही है तो ये नॉर्मल सी चीज़ें हैं। उस हिसाब से भी बहुत तगड़ा परफॉर्म कर रहे हैं, और कंडीशनिंग कंपेयर कर लूँ तो तब भी बहुत ज़्यादा अच्छी थी दूसरे एथलीट से टू ट्वेल्व के, तो इसीलिए थर्ड प्लेसिंग उनको मिली। पर मुझे लगता है कमाल के लिए एक साल में एक कॉम्पिटिशन खेलना ही ज़्यादा बेहतर एक डिसीजन रहता है। अब फिर से ये Olympia के बाद तीन महीने बाद आर्नोल्ड में खेलने जा रहे हैं, तो हो सकता है बॉडी उस किस्म की हमें ना दिखे और वो एक शार्पनेस उतनी अच्छी शायद ना दिखे, लेकिन स्टिल कमाल तो कमाल है, रॉक तो करेंगी, पीक तो करेंगी उस दिन, तो मेरे हिसाब से थर्ड प्लेसिंग लेकर के आ सकते हैं। इसके बाद अगर दूसरे की बात करूं, दूसरे की नहीं दोस्तों, पहले और दूसरे एक साथ की दोनों की बात कर लूंगा। मुझे लगता है कॉम्पिटिशन शॉन क्लैरिडा और विलियम बोनैक के बीच में रह सकता है। देखो विलियम बहुत मुश्किल है कि इस कंपटीशन को अपने हाथ से जाने दे, पूरी जान लगा देंगे वो। ये Olympia में जो मिस्टेक हुई थी ना, गट निकल रहा था, फुलनेस नहीं पकड़ रही थी बॉडी, ये चीज़ें नहीं करेंगे। पीक इस बार करेंगे, विलियम करते हैं यार आर्नोल्ड में, आज तक तो उनका यही रिकॉर्ड रहा है, ये कभी ऑफ नहीं दिखे हमें।
शॉन क्लेरिडा, इनको आज तक ऑफ देखा नहीं हमने किसी भी कॉम्पिटिशन में, तो दोनों ही ऐसे एथलीट चल रहे हैं जो कि हमेशा एक गारंटी सी देते हैं कि भाई आप हम पे आंख बंद करके भरोसा कर सकते हो और कंडीशनिंग का एक प्रॉमिस ले सकते हो। अब शॉन का जो एटीट्यूड है इस बार के इस आर्नोल्ड के लिए, वो ठीक वही है जो लीजन स्पोर्ट्स में उन्होंने अपनाया था। उनके पास कुछ हारने के लिए नहीं है, वो तो एक क्लियर अपना माइंडसेट रख के चल रहे हैं, बोल के चल रहे हैं कि मेरे पास कुछ नहीं है हारने के लिए, जो करूँगा वो तो इनाम ही होगा, जो मिलेगा वो एक्स्ट्रा ही होगा। अब शॉन का तो ये आर्नोल्ड क्लासिक भी पहला ही है, आज से पहले कभी आर्नोल्ड नहीं खेला, तो इनका ये एटीट्यूड होना जायज़ है। लीजन स्पोर्ट्स में जब ये गए थे इनको नहीं पता था ये जीतने वाले हैं, जीत के आ गए वहाँ से। तो ये कह रहे हैं इस बार भी मुझे कम ना समझना, आर्नोल्ड क्लासिक भी मैं जीत सकता हूँ। और ये इतने डेंजरस इनका होने का एक रीज़न भी है, ये अपने फुल पोटेंशियल पे चल रहे हैं। आपने देखा होगा इन्होंने पूरे साल कोई कॉम्पिटिशन नहीं खेला लास्ट ईयर और सीधा Olympia में आए, जीत करके चले गए। तो इनकी बॉडी बहुत फ्रेश है दूसरे एथलीट्स के मुकाबले, तो फटाफट से आर्नोल्ड भी खेल सकते हैं और इस वक्त बहुत पुश कर रहे हैं अपने आप को हार्ड और अच्छे से ग्रो कर रहे हैं ये। तो एक फिजिकली होती है बॉडी आपकी वहाँ तक जाने को तैयार है कि नहीं। I think Shawn की बॉडी पुश हो रही है लगातार, मेंटली तो ये पहले से ही स्ट्रांग है, तो दोनों चीज़ें मिलनी चाहिए। आप मेंटली स्ट्रांग हो लेकिन फिजिकली आपके साथ कोई दिक्कत आ गई तो फिर क्या करोगे। तो I think Shawn Clarida का इसलिए एक कॉन्फिडेंस होना बहुत जायज़ है इस वक्त पे। तो ये अभी इस सोच के साथ चल रहे हैं। विलियम बोनैक की बात करूँ, बोनैक इंजरीज के इर्द गिर्द घिरे हुए हैं, इसलिए उनके साथ कोई जीत की गारंटी ले पाना अभी मुश्किल है। हर्निया प्रॉब्लम भी उनके साथ में है, जिस वजह से गट कंट्रोल नहीं कर पा रहे। चेस्ट प्रॉब्लम्स हमने देखी, मसल्स अभी डिफॉर्म हो रही है, लेकिन कुछ नहीं पता इन दो महीनों के अंदर एक अच्छी खासी फुलनेस अटेन कर सकते हैं वो चैड निकोल्स के साथ मिल करके, क्योंकि उन्होंने करे थे कुछ ऐसी क्रेजी ड्रास्टिक ट्रांसफॉर्मेशन पिछले साल, हमें याद है आर्नोल्ड के टाइम पे, बॉस्टन प्रो के टाइम पे। तो विलियम को भी बहुत कम हम नहीं समझ सकते, लेकिन फिलहाल बहुत ही ऐसे में टफ हो जाता है इन दोनों एथलीट्स में से किसी एक को पिक करना। तो पोज बाय पोज अगर मैं बात करूँ ना, विलियम बोनैक ज़्यादा क्लियर सेपरेटेड मसल्स दिखाते हैं और ज़्यादा राउंडनेस भी अपने अंदर दिखाते हैं, चाहे वो मोस्ट मस्कुलर को ले लो, चाहे वो बैक डबल बाइसेप पोज को ले लो, चाहे वो साइड ट्राइसेप पोज को आप उठा लो, आ, और फ्रंट के पोजेज भी इनफैक्ट बहुत अच्छे हैं विलियम बोनैक के, वो ज़्यादा राउंडनेस उनके लेग्स में भी और ज़्यादा राउंडनेस उनके बाइसेप्स में भी। तो I think इसलिए यहाँ पर उनका जीतना अभी भी ज़्यादा एक सेंस बनाता है। बाकी हो सकता है सैमसंग दौता ही सबसे ऊपर आ जाए, तो फिर तो ये बात ही, ये सिनेरियो ही आउट हो जाएगा जिसके ऊपर हम अभी बात कर रहे हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर विलियम को फर्स्ट पे और शॉन क्लैरिडा को डालता हूँ सेकंड नंबर पे। आ, तो ये यहाँ पे प्रिडिक्शन मेरे तरफ से हुई, बाकी आप अपनी प्रिडिक्शन ज़रूर रखो। अब दोस्तों हम चलते हैं दूसरी डिवीजन पे, बात करते हैं यहाँ पर मेंस क्लासिक फिजिक की। क्लासिक फिजिक में जैसे कि हमने सोचा था वही एथलीट्स आ रहे हैं, रेमोन डीनो आ गए, रेमोन रोचा, अर्स कैलेंसिंस्की आ गए, माइक समरफील्ड एक बहुत अच्छे एथलीट और बहुत बढ़िया एथलीट अभी तो चमकते जा रहे हैं, एलेक्स कैम्बोरिनो ये भी आ रहे हैं, नील करी है इसके बाद में, और फिर कोई बहुत बड़ा नाम नहीं है, एक करे जो पारा है।
आपने सुना होगा, जेसन ब्राउन भी एक नाम है। तो इनमें जो टॉप एथलीट है ना, बस वो ये चार ही है जिनके ऊपर ही चारों के एक साथ नाम पहले ही डाल दिए इन्होंने, रेमोन, अर्स, माइक, एलेक्स। अब मुझे लगता है बहुत हद तक रिजल्ट भी यही जाएंगे जो आप देख रहे हो। इतना सिंपल प्रिडिक्शन मैं करके यहाँ पे चल रहा हूँ, कोई मेहनत ही नहीं करी मैंने, सच बता रहा हूँ। ये टॉप फोर ऐसे ही रहने वाले हैं क्योंकि रेमोन ज़्यादा कंप्लीट है अर्स कैलेंसिंस्की से। रेमोन की मसल्स ज़्यादा ना थिक है और बहुत ही सॉलिड लगती हैं। इवन उनका back double bicep Chris Bumstead से भी ज़्यादा एक थिक और सॉलिड मसल्स का लगता है, अपर बॉडी उनकी स्पेशली। वहीं लोअर बैक उनकी थोड़ी सी वीक है। अब यहाँ पर अर्स की बात करते हैं। अर्स की मसल्स लेग्स के वजह से बहुत डोमिनेटिंग लगती हैं, तो अर्स कैलेंसिंस्की अपर बॉडी में उतने अच्छे नहीं है, लेकिन लेग्स बहुत बढ़िया है उनके। तो मुझे लगता है इसलिए सेकंड चॉइस वो बहुत बड़ी बन सकते हैं जजेस के लिए। हमेशा ही ऐसा हो रहा है, रेमोन ने अभी तक तो अर्स को लगातार बीट किया है, चाहे पिछले साल के आर्नोल्ड की बात कर लो, चाहे पिछले साल Olympia की बात कर लो। इसके बाद माइक समरफील्ड ज़्यादा अभी अच्छे एथलीट चल रहे हैं और एलेक्स कैम्ब्रोनीरो को इन्होंने इस बार बीट कर दिया था Olympia में। मुझे लगता है आर्नोल्ड में भी ऐसा हो सकता है। माइक का ज़्यादा एक भरा हुआ फ्रेम है और ज़्यादा राउंडनेस उसके अंदर है, साइज़ कंडीशनिंग दोनों अच्छी दिखा देते हैं। माइक के क्या है ना, लेट्स बहुत वाइड है, शोल्डर्स बहुत वाइड है, तो विड्थ अच्छी है। क्लासिक फिजिक एथलीट को यही चाहिए होता है, जजेस को यही चाहिए होता है उनमें। बाकी एलेक्स के पास में काफ़ी पतली स्किन है अगर आप देखो एज़ कंपेयर टू माइक, उनकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है स्किन की। तो मे बी आर्नोल्ड में एलेक्स उनकी चॉइस बन जाए, क्योंकि आर्नोल्ड के थोड़े अलग ही चलते हैं रिजल्ट्स। जो लोग Olympia में अच्छा परफॉर्म नहीं करते ना, आर्नोल्ड में बहुत बढ़िया कर जाते हैं। लेकिन फिलहाल के लिए मैं एलेक्स को फोर्थ पे डाल रहा हूँ और माइक को थर्ड पे डाल रहा हूँ। तो अभी दोस्तों इन सबके किसी के भी अपडेट्स मैं आपको बताऊंगा ही नहीं, क्योंकि मैटर नहीं करते हैं। रेमोन इस वक्त पे कैसे लग रहे हैं या फिर अर्स कैसे लग रहे हैं, इससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब आर्नोल्ड होने वाला होगा ना तब हम इस चीज़ पे बात करेंगे। और अभी कोई एथलीट भी इंटरेस्टेड नहीं है अपनी फिजिक दिखाने में, क्योंकि अभी तो हमने Olympia देखा ही था, इन सबको उसमें देखा ही था। तो ये अभी सारी बातें हैं क्लासिक फिजिक की। अब चलते हैं मेंस फिजिक पे। मेंस फिजिक में इस बार क्वालिफाइड है, क्वालिफाइड नहीं है एक्चुअली में। आर्नोल्ड में क्या होता है ना, इन लोगों को इनविटेशन मिलता है, क्वालिफाई नहीं होते हो आप, आपको इनवाइट अगर ये लोग करेंगे ठीक है, नहीं तो आप कुछ भी करते रहो आपको ये लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे, नहीं बुलाएंगे। तो इसलिए आर्नोल्ड में अच्छा लाइनअप रहता है, क्योंकि ये लोग बड़े प्लेयर्स को इनविटेशन भेजते हैं। यहाँ पर एरिन बैंक्स दोस्तों पहले से बता चुके हैं वो आने वाले हैं आर्नोल्ड खेलने। अली बिलाल इसके अंदर हमें दिखाई देंगे, काफ़ी बड़ी बात है अली को इन्होंने ले लिया, और वो इसीलिए लिया है क्योंकि उन्होंने Arnold Classic यूके जीता हुआ है, तो इसलिए यार लेना बनता है उनको, वो डिजर्विंग एथलीट है, आर्नोल्ड के यूके के चैंपियन वो भी हैं, तो यहाँ पर आ गए। इसके बाद में कार्लोस जी ओलिवरा है, अच्छे एथलीट है, पर इस बार Olympia में इनका हाल बेहाल था, काफ़ी पीछे प्लेस हुए, बहुत ही ख़राब प्लेस हुए, टॉप टेन के बाहर थे। इसके बाद में ये है डियोगो मॉन्टेनेग्रो, तो ये तो Olympia में एकदम छाए हुए हैं पिछले दो साल से, और इसलिए आर्नोल्ड में ये भी आ गए। इसके बाद में और कोई एथलीट नहीं है, तो मेनली आप ये मान के चलो जो नामी एथलीट है डियोगो हो गए, एरिन, अली और कार्लोस हो गए। अब इसमें विनर कौन रह सकता है ये कोई बताने की मुझे नहीं लगता कि <laughs> ज़रूरत होनी चाहिए, क्योंकि एरिन जब Olympia में जीत के चल रहे हैं, अभी तक का Arnold Classic भी वही जीत के चल रहे हैं पिछले साल वाला, तो इस बार का भी जीतना उनके लिए बड़ी बात नहीं है, मेरे हिसाब से यही जीतेंगे। इस बार अगर ब्रेंडन हेंड्रिक्सन होते सही में बहुत मज़ा आता है इनको देखने में। ना ही आंड्रे फर्जूसन आए तो वो भी वैसे आर्नोल्ड के चैम्प हैं लेकिन नहीं आ रहे, अभी उनके टाइम ही ख़राब चल रहा है। इसके बाद एरिन बैंक्स के बाद में मुझे लगता है कि डियोगो को ये लोग देने वाले हैं दूसरा प्लेस, क्योंकि वो Olympia में तीसरे पे आते हैं तो यहाँ पर दूसरे में आ सकते हैं, क्योंकि ब्रैंडन हेंड्रिक्सन तो है नहीं, तो डियोगो को सीधा सेकंड पे दे देंगे। अली बिलाल मुझे लगता है थर्ड आ सकते हैं, ये मैं सही में बता रहा हूँ, क्योंकि अली Olympia में इस बार ना फ्लैट थे, स्टिल नाइन्थ प्लेसिंग लेकर के आए, थोड़े से और फुल आ जाए ना Olympia से, तो यहाँ पर आर्नोल्ड में उनका ईजी थर्ड प्लेस आएगा। फिलहाल लगातार कंपटीशन पे कंपटीशन खेल रहे हैं अली तो, तो उनकी बॉडी काफ़ी स्ट्रेस में होगी मेरे हिसाब से, लेकिन उनको भी अब कोई ना कोई प्रो शो खेलना पड़ेगा क्वालिफाई होने के लिए, क्योंकि उनकी डिवीजन में सिर्फ तीन लोगों को ही टॉप थ्री कंटेंडर्स को अगले साल की क्वालिफिकेशन मिली है, यानी डियोगो तक ही। उसके बाद चौथे नंबर वाले को क्वालिफिकेशन लेनी पड़ेगी। अली की बात करूं, अच्छी बात यह है इनके साथ कि बॉडी इनकी हमेशा ही पीक करती है, Olympia में भी कर गए, जबकि इतनी लगातार इतने सारे कॉम्पिटिशन इन्होंने खेले, तो इस बार भी वही होने वाला है आर्नोल्ड में। तो ये चीज़ बहुत मैटर करती है। फ्रंट से उनका फ्रेम ही उतना बढ़िया है, इतनी अच्छी मसल्स है कि जजेस वो देखने ही वाले हैं, तो उस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं कर सकता कोई भी अली बिलाल के एब्स को और ऑब्लिक्स को। तो I think इसीलिए इसी वजह से उनको थर्ड पे डाल देंगे, भले थोड़ी सी बैक उतनी अच्छी नहीं है बट स्टिल काफ़ी सही है वो। कार्लोस मुझे लगता है यहीं पर ही आ जाएंगे इसके बाद फोर्थ पे, और मुझे लगता है अली और कार्लोस कर सकते हैं एक अच्छी खासी बैटल। इसके बाद में दोस्तों कोई ऐसा नामी एथलीट नहीं है मेंस फिजिक के लिए, सारे नए एथलीट्स इन्होंने डाल रखे हैं। और यहाँ सबसे अच्छी बात क्या हो रही है कि मेंस फिजिक एथलीट सिर्फ नौ हैं। <laughs> इतना छोटा लाइनअप, कहाँ Olympia में सत्तर सत्तर आ रहे थे, इस बार तो Olympia में हाल ही बेहाल था इनका, मैनेज नहीं हो पा रहे थे इनसे एथलीट्स बैक स्टेज, और सारे एथलीट्स परेशान और थे, सामने बैठने वाले लोग भी बोर हो रहे थे। तो ये अच्छी बात है, आर्नोल्ड वाले इतना बुरा एक पूरा एक मेला नहीं लगा देते एथलीट्स का, लिमिटेड लोगों को बुलाते हैं, अच्छे क्वालिटी वाले एथलीट्स को बुलाते हैं, और ऐसा ये हर डिवीजन में करते हैं। देख लो ना, सात एथलीट सिर्फ मेंस बॉडी बिल्डिंग में, क्लासिक में भी बहुत कम है। तो ऐसा ही होना चाहिए, क्वालिटी वाला कॉम्पिटिशन बनाने की ज़रूरत होनी चाहिए। बाकी दोस्तों सबसे ज़्यादा जो आर्नोल्ड इंटरेस्टिंग बनेगा वो बनेगा मेंस ओपन की वजह से, क्योंकि इसमें जो शॉन क्लैरिडा है ना, उनको लेकर के मैं ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। उन्होंने आज तक कभी कदम नहीं रखा Arnold Classic में, उनके लिए नया एक्सपीरियंस होगा और वो बहुत ज़्यादा एक लाइनअप को डिस्टर्ब करके रख सकते हैं और उम्मीदों पे पानी फेर सकते हैं बहुत सारे एथलीट्स के। तो जीते चाहे ना जीते उनको उससे कोई मतलब नहीं है, वो तो अपना ज़ीरो से स्टार्ट हो रहे हैं और जो भी जीतेंगे, जो भी प्लेसिंग लाएंगे उनके लिए बढ़िया ही है। लेकिन कहीं ऐसा ना हो जाए कि वो कॉम्पिटिशन जीत जाए। सैमसन दौदा भी हैं, विलियम बोनैक भी हैं, अलग अलग लोग हैं, कमाल गार्नी, तो टू ट्वेल्व वाले, ओपन वाले सब एक जगह दिख रहे हैं हमें। तो ये अच्छी चीज़ हो रही है इस बार आर्नोल्ड में। फिर इसके बाद में एरिन बैंक्स और अली बिलाल मेंस फिजिक वाले इन एथलीट्स के लिए मैं थोड़ा सा ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और कुल मिला के यही कंपटीशन है। अभी देखते हैं और एथलीट्स ऐड होंगे कि नहीं, क्योंकि प्रॉबेबली हो सकते हैं, अभी टाइम बहुत है, इनविटेशन जाएंगे एथलीट्स के पास में, जाते रहते हैं वो तो एथलीट्स एक्सेप्ट नहीं करते, वो अलग बात है। तो कोई भी आ सकता है, कोई बड़ा मेंस ओपन बॉडी बिल्डर भी आ सकता है।
तो यहाँ पर दोस्तों अभी यही था, प्रिडिक्शन वीडियो मैंने साथ में इसके कर डाली, और आप लोग बताओ, आप अपनी प्रिडिक्शन ज़रूर दो मेंस फिजिक की, क्लासिक की और ओपन की, तीनों की बताओ मुझे। अभी के लिए दोस्तों इतना ही था वीडियो में, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, गुड बाय, शुक्रिया।